दक्षिन पश्चिमी अफ्रीका के अट्लांटिक तटपर स्थित नामीब रेगिस्तान प्रित्वी पर सबसे शुष्क स्थानों में से एक है. एक ऐसा च्षेत्र जहां कुछ भी नहीं है, यानि विशाल रेट के टीलों, उबढखाबड पहाडों और बजरी के मैदानों का यह मंगल ग्रह जैसा परिद्रिश्य तीन देशों में लगभग 81,000 वर्ग किमी तक फैला हुआ है. कम से कम 55,000,000 वर्ष पुराना नामीब दुनिया का सबसे पुराना रेगिस्तान माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि सहारा केवल 2-7,000,000 वर्ष पुराना है. गर्मियों म समय के साथ बड़ी संख्या में प्रजातियों ने इस चुष्क आश्चर्य को घर कहने के लिए अनुकूलित किया है और इस प्रक्रिया में एक विचित्र भुवाकृतिक घटना पैदा हुई है, जो विशेशग्यों को चकित करती रहती है. नामीब रेगिस्तान दक्षिन अंगोला से नामीबिया और उत्तरी दक्षिन अफ्रीका तक 2000 किलोमीटर से अधिक तक फैला हुआ है. जहां से यह नाटकिय रूप से समुद्र में गिरता है, सिलिका का यह अंथीन समुद्र नामीबिया के अटलांटिक तक से पूर्व की ओर फैला है, जो दक्षिनी अफ रेगिस्तान के कुछ हिस्सों को कुछ भी नहीं मिलता है, लेकिन जैसे कि म्रिगत्रिशना से बाहर निकलते हुए औरिक्स, स्प्रिंगबॉक, चीता, लकडबग्धा. शुतुरमुर्ग और जेबरा जैसे जानवर जो इन कठोर परिस्थितियों में जीवित रहने के अपने शरीर का तापमान बढ़ाते हैं, हार्टमैन के परवतिय जिबरा चतुर परवतारों ही हैं, जिन्होंने रेगिस्तान के उबढखाबड इलाकों के लिए खुद को अनुकूलित कर लिया है, और ओरिक्स जड़ और कंद जैसे पानी से भरपूर खाद्य पदार्थ हफ्तों तक बिना पिये जीवित रह सकता है। जो अट्लांटिक महासागर की ठंडी बेंगुएला धारा के उपर उठने से बनता है, जो नामीब रेगिस्तान के अंदरुनी हिस्से से आने वाली गर्म हवा से टकराती है। नाशनल पार्क के केंदर में नमक और मिट्टी के पैंट। कई की उचाई 200 मीटर से अधिक है। जबकी तथाक्थित ग्यून 7 इंच लाल सोसुस्वलेई परिद्रिश्य के उत्तर में स्थित है। नामीब के कई चमतकारों में से इसकी सबसे दिल्चस्प विशेशताओ और महानतम रहस्यों में से एक-एक भुवाकरितिक धटना है जिसे फेरी सरकल के रूप में जाना जाता है। कभी-कभी फेरी रिंस भी कहा जाता है। घास की एक ही प्रजाती से घिरे रेत के ये बंजर टुकडे पूरे नामीब रेगिस्तान में पाये जाते हैं और दशकों से विशेशग्यों को चकित कर रहे हैं। चल्लों को हवा से सबसे अच्छा देखा जाता है। जहां कोई भी रेगिस्तान की रेत में अन्थीन रूप से फैले हुए वृत्तों के मैट्रिक्स को देखकर आश्चर्यच्कित हो सकता है। नामीब के समतल बजरी के मैदानों और रेगिस्तानी टीलों दोनों में पाये जाने वाले। परी के छल्ले दोनों इलाकों में अपने लगभग पूल्न गोलाकार आकार को बनाए रखते हैं। मध्य नामीब में वृत्तों का व्यास एक दशमलव पांच मीटर से छे मीटर तक है। जबकि उत्तरपश्चिमी नामीबिया में वे लगभग चार गुना बड़े हैं और पच्चीस मीटर तक चौड़े हो सकते हैं। कुछ स्थानिय लोगों का मानना है कि ये रहस्य में घेरे यूएफो या रात में नृत्य करती परियों के कारण होते हैं। आज तक इन जिग्यासु चक्रों के स्रोध के बारे में कोई सार्वभावमिक रूप से स्वीकृत सिध्धान्त नहीं है। लेकिन हाल के वर्षों में नामी विया। जर्मनी, सन्युक्त, राज्य अमेरिका और अन्य जगहों के वैध्यानिक इस घटना को बहतर धंग से समझने की उम्मीद में इसका अध्ययन करने के लिए एक साथ आये हैं। गोबाबेब नामीब अनुसंधान संस्थान, जो रेगिस्तान के मध्य में एक दूरस्थ अनुसंधान केंद्र है। इसमें कीटविज्यानी यूजीन मरैस ने बताया कि दो प्रमुक सिध्धान्त नामीब में पानी की कमी से उपजे हैं। कुछ शोधों से पता चलता है कि ये घेरे दीमकों के कारण बनते हैं, जो जमीन से पानी और पोशक तत्व इकठा करने के लिए ये घेरे बनाते हैं। धूमी से वनस्पती साफ करके दीमक मिट्टी में एक बंजर जगह बनाते हैं, जिससे वर्षा पृत्वी में गहराई तक रिसने लगती हैं। सिध्धान्त बताता है कि दीमक साल भर इन भूमिगत जलाश्यों से पानी पीकर हाइडरेटेड रहते हैं। दूसरा प्रमुक सिध्धान्त वनस्पती स्वसंगठन का है, जहां घासों के बीच जड़ प्रतिसपर्धा के कारण गोलाकार नंगे पैच एक जलाशय के रूप में प्रकट होते हैं, जहां से आसपास के क्षेतर से पोशक तत्व और पानी निकाला जाता है। वर्षों के सूखे के बाद परी सरकल घास अंतह सूख सकती है और गायब हो सकती है। मरैस इस परिद्रिश के आश्चर्य पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि जब बारिश होती है तो अचानक जादू की तरह वृत फिर से उभर आते हैं। मरैस के अनुसार नामीब के परी छलों पर शोध आम तौर पर रेगिस्तान के बजरी के मैदानों के अलग-अलग हिस्सों या रेट के टीलों में पाए जाने वाले वृत्तों पर केंद्रित है। लेकिन इन संरचनाओं को सही माईने में समझने के लिए उनका मानना है कि अनुसांधान का विस्तार दोनों क्षेतरों में होना चाहिए। अंत में मरैस का अनुमान है कि रेगिस्तान में फैले ये अजीब धब्बे कारकों के सन्योजन के कारण होते हैं, लेकिन वे कारक वास्तव में क्या है? यहां आज तक एक रहस्य बना हुआ है. वैसे दोस्तों आपको इसके बारे में क्या कहना है, मुझे कमेंट में जरूर बताएं और विडियो को एक लाइक जरूर करें. और हाँ हम फिर मिलेंगे ऐसी ही मज़ेदार विडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत!